ही गाइस विडियो में यूटिव चैनल माखने एक्षैकेशन ग्यास वीडियो में भाग करने वाला है। तो राइस हम यह समझेगे कि Google Analytics जो टूल है वो है क्या यह किस काम आता है किस टाइप का यह दिपोर्टिंग देते हैं इस वीडियो में और आगे की पूरी लेलिस हम इसके उपर बनाने बाले हैं तो जादा टैनल लेते हुए चलिए वीडियो शुरू करते हैं तो गुगा इनिटिक के ऊपर हमाई पर जो questions रेंगे वो यह देंगे कि Google Analytics actually है क्या कि ठीक है Google Analytics account क्या होता है Google Analytics property क्या होती है और कैसे Google Analytics 4 यूनिवरसल अनलग है ठीक है और कैसे Google Analytics 4 जो है डाटा कलेक्ट करता है और कैसे वह जो है डाटा का प्रोसेस करता है इन सके वारे में बार कने वाले है तो गाई Google Analytics होता गया Google Analytics is a web analytics service that provides static and basic analytics tools for marketing purpose Google Analytics का simple logic यह है कि वह ऐसा tool है जो की data collect करता है मार्केडिंग परपस के लिए ताकि आपको एक web analytics के रूप में provide कर सके अब Google Analytics account जो है जो है जो होता है एक होता है Universal Analytics एक होता है Google Analytics 4 Universal Analytics जो है वह जुलाई अगस के अंदर Google already discount भी करने वाले है तो हम Google Analytics 4 के पर पूरी वीडियों में बनाने वाले है तो अब Google Analytics के अंदर गाइस अगला आता है Google Analytics property तो property होता क्या है तो अब property is where your company online data goes to get a process in the Google Analytics तो property वह जगे होती है जहां पर आपकी web का या आपकी app का data collect करके रिखा जाता है अब Google Analytics के अंदर जब हम अगली वीडियो बनाएंगे उसके अंदर में बताने वालों कि हम कैसे इसको setup करेंगे और उससे अगली वीडियो में हम जो इसको manually करके देखेंगे कि हम कैसे Google Analytics एकाओट बनाएंगे और उसको अपनी website के ने implement करेंगे अब Google Analytics जो है गाइस दो टाइक की रहती है यूणिवर्सल एनिटिक के लिए वह यूव प्रॉपर्पर्टी बन जाता है गूगर एनिटिक फोर गेले जी ए फोर प्रॉपर्पर्टी बन जाता है तो गाइस अगला question आता है कैसे Google Analytics 4 जो है फोर की प्रॉपर्पर्टी जो है उनिवर्सल एनिटिक की प्रॉपर्पर्टी से डिफ्रेशेट होती है तो इसका गाइस सिंपल तर तीन तीन दिफ्रेंटिक के माध्यमतर इसको समझेंगे कि युनिवर्सल एनिटिक जो होता है वो शेशन बेस मोडल होता है शेशन के होता है शेशन एक टाइम फ्रेम के अंदर कितनी भार कोई भी यूजर पर्टिकुलर एक्शन लेता है उसको गिंतेक शेशन के अंदर गूगल एनिटिक फो जो है वो इवेंट बेस मोडल के अपर करता है रिपोर्टिंग के अंदर जो है क्रोस प्लेटिक के अंदर युनिवर्सल एनिटिक के लिमिटीड पर जयंकर इखटी करता है जैसे एक्षामबल बता रहा हूं मान लीजी आपने कोई चलाया आड़ चल तो जैसे हमने पहले होता है तो जैसे हमने पहले होता था जैसे कोई यूजर जो है महलब तो पहले आपकी वेशाइट पर आया तो पहले आपकी वेशाइट पर आपके पर यूजर जो होगा वो गिना जागा पेज दे अनतर दन उसके पार यूजर बटन के वापके अंदर फिर दूसरे पीज में जाता है वो स्क्रोल करता है वो इवेंट अलग अलग होते हैं अब एक शेशन जो हैं ग्रूप अब जैसे एंदर हम एक सकते हैं जैसे अनदर हम एक जैसे आग्सांपल ले सकते हैं कि जैसे दूरिंगा गोगा जैसे हम इवें बेस मौट करेंगे तहीं आपे जैसे किलिक हो गया पेज़ वी हो गया आपका इंस्टोड या ऑपन एपस हो गया थीक है यूजर एंगेजमेंट हो गया थाइपन प्लेटफर्म इस वी प्लेफरोम के वबार क्या कर दभाजन होता है इस वाइस है इस तरह से चीज को कॉन्ट होता है अगला हम समझेगे identity space is Google identity code तो identity space is क्या होता है वेन आ त्राइंग तु अंडरस्टांड द यूजने यूजर इंट्र सच आप अइदर को ढ mir excited सब्दुम अबहूं कि छेए। इसके अधर Google signal आ गया इसके अधर user ID आ गया इंग तरह से जो है अलग अलग अधर तरह से यह data collect करता है फिर उस data से जो है एक final output निकालता है जो यह हमको अनिटिक ने चोग करता है जैसे example के दिए में बतातु हूं कि जैसे मालिज्य आपके educational की website है उसके अंदर आप एजुकेशन प्रवाइड रखते हैं वीडियो के जड़ी है उसके अंदर क्या होता है कि आप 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 एप भी है आपके वैप भी है और आप टैबलेट के पर भी आप जो है उचेज को शो करते हो अब एक ही यूजर जो है चाहिवा वैप पे देखे आप जो है वो उसको क्लेक्ट नी कर पाता है मलब उनिवर्सल अगर वैप पे है तो वह आप पे क्या और उसको पता ही नहीं लगेगा लेकिन गुगल एंटिक फोड़ जो है एक पूरा-पूरा मलब कॉंबिनेशन है मलब इन तीनों का एक अपना डिवाइस एडी हो गया एक अ तो गोगर सिकनेर के अंदर क्या होता है मलब जिढ़की यूजर का डाटा किलेक करता है अब यह कैसे चल्ब करता है तो यह से मघें चलो आप ने करेंटम को ठोब अब है अब आपने एप के बाग कुछ भी इंट्रेक्शन करी तो यहां पर क्या आता है न गाई इसकी यहां पर यह रहेगा कि आपको यूजर तो एक ही होना यूजर तो आप अलग नहीं हो आपने ही मतलग आप ही ने यहां पर आपने जो आप ने प्लेस्टों को ला आप गूगल के यह सब्सक्राइब आपने आप दो डिवाइस से जो है आप जो है तो एक यूजर हम यह वांगे जलते है एक यूजर जो है मनला गूगल सिगनल के जरिए अब दिवाइस से भी डाटा क्लेक्ट हो रहा है उसका पर्टिकुलर यूजर इडी से भी डाटा क्लेक्ट हो रहा है तो तब जाकर के इन तीनों के कॉंबिनेशन के जरिए एक फाइनल आप निकलता है जो गूगल एंटिक फोर्ग आपको दिखाता है ठीक है तो यह सब य जो है गूगल यूजर आपको आच्की वीडियो समय जाई होगी नेक्स वीडियो में बाग करने वाले है कैसे हम गूगल एंटिक फोर्ग को सेट अप करेंगे मतलब क्या कि मान लिजे कि आपके पास जो है एप भी है मान लिजे आपके बाद वेबसाइट भी है मान लिजे Signing off